Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. स्वागत है आप सभी का। कर रहे हैं गणित का मॉडल अभ्यास प्रश्न पत्र क्रमांक दो और ये इसका दूसरा भाग है, दूसरा लेक्चर है। तो स्टार्ट करते हैं। कल इसके पहले हमने कुछ क्वेश्चंस कर लिए थे। स्पेशली मैं आपको बताऊं, कल हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर तीन तक कर लिया था। शुरुआत हुई थी यहाँ से, ये देखिए ये वो प्रश्न पत्र है, सेट बी कर रहे थे हम लोग। ओके, तो सेट बी में हमने भाग एक आ, मतलब कि यहाँ तक पहला पार्ट, दूसरा पार्ट, तीसरा पार्ट, मतलब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, सही विकल्प का चुनाव कर लिया था। इसके बाद रिक्त स्थान की पूर्ति कर ली थी और इसके बाद सही जोड़ी मिलाव कर लिया था। अब आज हमारे पास जो सेगमेंट है उसमें है एक वाक्य में उत्तर देना है। तो देखते हैं किस प्रकार से इसको किया जा सकता है। एक वाक्य में उत्तर देने में सबसे पहला क्वेश्चन देखिए आपके पास में क्या है। एक्स, ये सारणिक दिया है आपके सामने, तो कैसे हल हो जाएगा? बहुत ही सिंपल है, इसमें कुछ ज़्यादा करने की जरूरत नहीं है। एक्स स्क्वायर माइनस छत्तीस में एक्स का मान, तो देखिए यहाँ पर कुछ ना कुछ पक्का जीरो दिया होगा, ऐसा नहीं है क्वेश्चन अपूर्ण है। तो एक्स स्क्वायर माइनस छत्तीस इक्वल टू जीरो हो जाएगा। तो इसको सॉल्व करोगे आप तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू छत्तीस हो जाएगा। तो आंसर आएगा इसका x equal to plus minus six. तो ये पार्ट भी हो गया है। ये क्वेश्चन देखिए काफ़ी बड़ा है, I don't know कि यहाँ पर ये ऑब्जेक्टिव की फॉर्म में कैसे दे दिया गया है, है ना। तो इसको हम सॉल्व करेंगे, पहले इन बाकी क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेते हैं, इसके बाद मैं लास्ट में इसको सॉल्व करा देता हूँ अभी। यदि किसी सारणिक की किसी कोई पंक्ति या स्तंभ के सभी अवयव शून्य हो तो सारणिक का मान क्या होता है। देखिए अगर किसी सक, किसी सारणिक की कोई पंक्ति या स्तंभ के सभी अवयव शून्य हो, ठीक है ना। देखिए पंक्ति बोला जा रहा है और या अवयव बोला जा रहा है तो सभी मान शून्य होंगे। तो कोई भी सारणिक ले लो, अगर उसके पंक्ति या अवयव स्तंभ के सभी मान शून्य कर दोगे तो खुद उसका मान कितना आ जाएगा, शून्य आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अनुदिश मात्रक सदिश, ये तो पक्का एग्जाम में आना ही है। तो ये कितना हो जाएगा, two i cap plus j cap plus two k cap upon under root a square plus b square plus c square. तो under root four plus one plus four, तो चार चार आठ एक नौ कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। तो ये बन जाएगा two upon three i cap plus one upon three j cap plus two upon three k cap बन जाएगा, है ना। ये भी हो गया कंप्लीट। अगला देखिए, अगर ये दोनों एक दूसरे के लंबवत हो तो ए का मान आपको बताना। तो आप जानते हैं लंबवत की कंडीशन क्या होती है कि दो सदिश का डॉट प्रोडक्ट आपके पास में जीरो होता है। जैसे आपके पास में ये वेक्टर है, ये वेक्टर है, तो दोनों का डॉट प्रोडक्ट कितना होगा, बिंदु गुणन दोनों का जीरो होगा। तो बिंदु गुणन जीरो जीरो होने के लिए आप ऐसे लिखते थे ना, ए डॉट बी बराबर जीरो। और आपको पता है कि बिंदु गुणन में लगातार पदों का गुणा कर देते तो ए का गुणा तीन के साथ तो ये बन जाएगा तीन ए और माइनस दो गुणे छः बारह हो जाएगा और तीन गुणे कितना हो जाएगा, पाँच पंद्रह हो जाएगा, इक्वल टू कितना जीरो। तो तीन ए और पंद्रह और बारह उधर जाके कितने हो गए सत्ताईस, तो ए बराबर कितना आ गया नौ। तो आंसर ए का मान कितना हो जाएगा, नौ आ जाएगा। चलिए अगला घटना है, अगला क्वेश्चन है, घटना नहीं क्वेश्चन में घटनाएं बैठी हुई हैं। घटनाओं ई और एफ को क्या कहते हैं, यदि पी ई यूनियन एफ बराबर पी प्लस ई एफ। तो अगर यूनियन कर रहे हो इसका मतलब क्या आएगा, देखो आप जानते हो प्रोबेबिलिटी का सूत्र क्या होता है। ये क्वेश्चन जो है प्रोबेबिलिटी के सूत्र से बनेगा, है ना। तो ऐसी घटनाओं को क्या बोलते हैं, मैं ऐसे बता दूं, ऐसी घटनाओं को बोलते हैं परस्पर अपवर्जी घटनाएं। क्योंकि अगर आपके पास टोटल इस तरीके से देखो आप ध्यान से, फॉर्मूला क्या होता है, P A union B equal to होता है पी ए plus P B और माइनस का पी ए इंटरसेक्शन बी, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो ये वाला पार्ट जीरो हो गया है, ये वाला पार्ट क्या हो चुका है, जीरो हो गया है। अब ये वाला पार्ट जीरो हो गया, इसका मतलब ए और बी साथ में घटित नहीं हो रही है, है ना। मतलब ये जो पार्ट है ए और बी वाला, ये जो पार्ट है ए और बी वाला, ये साथ में घटित नहीं हो रही है। साथ में घटित नहीं हो रही है मतलब ए इंटरसेक्शन बी कितना होगा, फाइव। फाइव मतलब जिसके अंदर कोई भी एलिमेंट ना हो, नल सेट, रिक्त समुच्चय बोलते हैं इसको हिंदी में। तो यदि इसके अंदर कुछ भी नहीं घटित हो रहा है तो इसके, इसकी प्रोबेबिलिटी, इसकी प्रायिकता कितनी हो जाएगी इतने हिस्से की, तो इतने हिस्से की प्रायिकता जीरो हो जाती है। और जीरो होने के कारण आपका जो आंसर आएगा कितना आएगा, P A union B equal to P A plus P B. तो ये वाला पार्ट भी क्लियर हो गया है ना। तो साइन इनवर्स ये अपने पास P A union F equal to P E plus P F होगा। ऐसी घटनाओं को क्या बोलेंगे अपन, ऐसी घटनाओं को अपन बोलते हैं परस्पर अपवर्जी घटनाएं। लिख लीजिएगा, इंग्लिश में इनको म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट बोलते हैं and in Hindi it is called परस्पर अपवर्जी घटना, परस्पर अपवर्जी घटना। चलिए, दुफलन इतने का प्रांत आपको लिखना है। साइन इनवर्स एक्स का प्रांत तो आपको पता होना चाहिए, एक्स की जो वैल्यू होती है वो माइनस वन से लेके प्लस वन के बीच में लाई करती है, तो ये इसका प्रांत हो जाएगा, प्रांत यानी कि डोमेन, है ना। तो यहाँ से आपने इसका प्रांत लिख लिया है। चलिए अब अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है आपके पास में, ये हमने कहा था कि ये क्वेश्चन जो है बहुत ही आड़ा तिरछा कह लो या डिफ़िकल्ट कह लो, ऐसा क्वेश्चन इस यहाँ पर एक मार्क्स में तो वैसे आना नहीं चाहिए, मगर फिर भी दे दिया, I don't know, ऐसा क्वेश्चन शायद ये प्रिंटिंग मिस्टेक वगैरह में कह सकता हूँ या गलती से आ गया, ड्राफ्ट हो गया क्वेश्चन। तो चलिए इसका हल कर देते हैं, खैर कोई बात नहीं, आ गया है तो अपन सॉल्व करेंगे ही। ये देखिए ये क्वेश्चन मैंने लिख दिया है। ओके, क्वेश्चन क्या कह रहा है कि x के सभी वास्तविक मानों के लिए इसका न्यूनतम मान क्या है। भाई साहब मतलब मैक्सिमम मिनिमम उच्चिष्ट निम्निष्ट का सवाल है ये। तो सबसे पहले क्या कर लो इसको, आप सबसे पहले एफ एक्स मान लो या वाई मान लो। चलो मैंने वाई मान लिया, तो y equal to one minus x plus x square और ये कितना हो गया one plus x plus x square. अब इसका d by D x निकाल लो तो क्या होता है, रूल क्या होता है, हर गुणे अंश का समाकलन माइनस अंश गुणे हर का समाकलन। तो हर कितना होता है one plus x plus x square, हर गुणे अंश का समाकलन d by D x of one minus x plus x square, हर गुणे अंश का समाकलन माइनस अंश one minus x plus x square गुणे हर का समाकलन, है ना, गुणे हर का समाकलन। तो हर अपने पास में कितना है, d by D x of one plus x plus x square है, और टोटल डिवाइड बाई क्या हो जाता है, हर का स्क्वायर का स्क्वायर, मतलब हर का स्क्वायर हो जाता है ना। तो देखिए ये बन गया हर गुणे अंश का समाकलन माइनस अंश गुणे हर का समाकलन बटे हर का स्क्वायर। चलो इसको सॉल्व कर दो तो ये हो जाएगा one plus x plus x square और वन का कितना हो जाएगा जीरो और माइनस का वन और प्लस का कितना हो गया टू एक्स हो गया माइनस, देखो माइनस आ गया, ब्रैकेट लगाओ जरूर नहीं तो गलती हो जाएगी, one minus x plus x square और d by d x of one का कितना हो जाएगा, इसका हो जाएगा जीरो प्लस वन और प्लस कितना हो गया टू एक्स, ठीक है ना। हाँ, तो इधर वाला जो हिस्सा बना है वो कितना बना है, minus one plus two x, okay. और चलो इसको लिख लो one plus x plus x square. Question लिखने में गलती तो नहीं करी ना, one minus x plus x square ऊपर है, one plus x plus x square नीचे है, तो हर गुणे अंश का समाकलन माइनस अंश गुणे हर का समाकलन बटे इस, इसका नीचे वाले का स्क्वायर। तो चलिए अब इसको हम कुल मिला के इसको हल कर दें। अब हमें इसको क्या करना है, हल करना है ना। ये वाला पार्ट जो है अपने पास में, इसको हमें हल करना है। आइए तो इसको हम हल करेंगे, देखते हैं किस तरीके से ये हल होगा। देखो वो one plus x plus x square है, एक काम करो पहले ये जो आपके पास टर्म है इसको आगे लिख लो क्योंकि ये छोटा है। तो ये कितना है, ये है minus one plus two x है, है ना, और नीचे कितना है one plus x plus x square, इधर बाजू में है ये वाला। अब देखो माइनस का ब्रैकेट लगाओ, बड़ा सा ये लगाओ, और यहाँ कितना बच गया है, यहाँ बच गया है वन प्लस टू एक्स, और इधर क्या लिख दो वन प्लस टू एक्स है, और इधर क्या लिख दो, इधर लिख दो one minus x plus x square, ये लिख दिया यार अपन ने, और इसके नीचे one plus x plus x square का होल स्क्वायर, ठीक है। अब अपन को कुछ नहीं, इसको मल्टीप्लाई करना है और पूरे को ओपन करना है। तो माइनस वन का वन से मल्टीप्लाई करो कितना आएगा, माइनस वन हो जाएगा, माइनस एक्स हो जाएगा, माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, फिर टू एक्स का वन के साथ करोगे तो प्लस टू एक्स हो जाएगा, प्लस का टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, प्लस टू एक्स की पावर कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, है ना। तो टू एक्स का वन के साथ फिर टू एक्स स्क्वायर हो गया, प्लस टू एक्स की पावर थ्री हो गया, माइनस लगाया, अब अंदर इसको खोल डालो तो वन के साथ मल्टीप्लाई करो तो one minus x plus x square हो जाएगा, फिर टू एक्स के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो टू एक्स इंटू वन कितना हो गया, टू एक्स हो गया, और ये हो गया माइनस टू एक्स का स्क्वायर, और ये हो जाएगा प्लस प्लस टू एक्स का क्यूब। बहुत बढ़िया, गलती तो नहीं करो, चेक कर लो, टू एक्स का वन के साथ टू एक्स हो गया, टू एक्स का माइनस एक्स के साथ माइनस का टू एक्स स्क्वायर हो गया, और टू एक्स का एक्स स्क्वायर के साथ कितना हो गया, टू एक्स का क्यूब हो गया, ठीक है। और ये हो गया one plus x plus x square का होल स्क्वायर, ठीक है। चलिए डन। अब इसके बाद क्या करना है आपको, आप इसको हल करते हैं। देखिए आगे बढ़ाएंगे इस क्वेश्चन को, किस तरीके से सॉल्व होगा ये सब कुछ लिख दिया आपने। अब इसके बाद आपको कैंसिल वैंसिल करना है, जो भी कैंसिल हो सकता है वो आप कैंसिल करेंगे, ठीक ना। थोड़ी सी अब मेहनत लगने वाली है यहाँ पे। देखिए देखिए सबसे पहले टू एक्स स्क्वायर है, और आप चाहो तो इसको भी पूरा का पूरा ओपन कर सकते हो। चलो मैं पूरा का पूरा ओपन कर देता हूँ, फिर इसके बाद में हम लोग इसको एडजस्ट करते हैं ना। यस, ये देखिए, यहाँ तक हम आ चुके थे। अब यदि हम देखें तो सबसे बड़ा टर्म यहाँ पर कितना है? सबसे बड़ा टर्म है यहाँ पर टू एक्स क्यूब है है ना? टू एक्स क्यूब के बाद देखिए ये टू एक्स स्क्वायर है और टू एक्स स्क्वायर में से एक एक्स स्क्वायर माइनस हो गया तो कितना बच गया? प्लस का एक्स स्क्वायर। फिर एक है प्लस का टू एक्स और एक टू एक्स में से माइनस एक्स गया तो कितना बच गया? प्लस का एक्स बच गया। ओके, और यहाँ पे टू एक्स, हाँ ये भी एक्स, ये भी हमको ने यूज कर लिया है, ठीक है ना। और अब क्या बच गया? टू एक्स क्यूब भी यूज हो गया है और अब हमारे पास बच चुका है माइनस का वन, तो ये मैंने माइनस का वन यहाँ पे लिख दिया। अब देखिए इसको अटैक करिए यहाँ पे, सबसे पहले इसको सॉल्व कर लो। देखो ये टू एक्स है, सबसे पहले देखो हाईएस्ट टर्म कितनी है? टू एक्स क्यूब, और माइनस का अटैक होता है ये कितनी हो जाएगी? Minus of two x cube, ठीक है, क्योंकि माइनस खोलेगा तो इसको प्लस को माइनस कर देगा। अब देखो ये ये है माइनस टू एक्स स्क्वायर और ये है प्लस एक्स स्क्वायर, तो कितना बचेगा? कितना बचेगा आपके पास में? माइनस टू एक्स स्क्वायर और प्लस एक्स स्क्वायर, तो आपके पास में बचेगा माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस एक्स स्क्वायर में माइनस का अटैक होगा तो क्या बच जाएगा? प्लस का एक्स स्क्वायर। अगला देखो टू एक्स में से एक्स गया तो कितना बचा? प्लस एक्स बचा और माइनस का अटैक होता तो क्या बन जाएगा? माइनस एक्स, ठीक है ना। और ये क्या हो जाएगा आपके पास में? ये भी यूज़ हो गया, ये भी यूज़ हो गया, ये भी यूज़ हो गया, केवल वन बचा तो माइनस का वन। चलो सब कुछ हो चुका है। अपॉन में one plus x plus x square का होल स्क्वायर, है ना, ये आ गया अपने पास। ये क्या है भाई? D y by d x है। इसको और सिंप्लीफाई कर लो, देखो जो कट कुट जाए तो टू एक्स क्यूब से ये कैंसिल हो गया है, एक्स एक्स से ये कैंसिल हो गया। अब बचा क्या है आपके पास में? बचा है ऊपर टू एक्स स्क्वायर माइनस का टू अपॉन में one plus x plus x square का whole square equals to d y by d x, ठीक है ना। अब देखिए आप जानते हैं कि अधिकतम व न्यूनतम के लिए कंडीशन होती है। क्या कंडीशन होती है अधिकतम व न्यूनतम के लिए? क्योंकि d by d x equal to zero हुआ करता है ना, तो d d by d x equal to आप जीरो कर दीजिए। और एक चीज़ और, यहाँ पर आपको डबल डेरिवेटिव भी करना पड़ सकता है, है ना, यहाँ पर आपको डबल डेरिवेटिव भी करना पड़ सकता है। बट मेरे पास एक और रास्ता है अभी, थोड़ा सा देखिए आप, मैं आपको दूसरे तरीके के टेस्ट लगा के भी बता सकता हूँ कि अभी पहले तो हम पॉइंट फाइंड करते हैं, वो सब बातों को छोड़िए, पहले हम पॉइंट फाइंड करते हैं, हम बिंदु निकालेंगे कि इस पर अधिकतम या न्यूनतम हो सकता है। तो देखिए इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, सबसे पहले इसको मैं लिख सकता हूँ d y by d x को अगर मैं टू कॉमन ले लूँ तो ये बन जाएगा मेरे पास two times of x square minus one और नीचे है one plus x plus x square का होल स्क्वायर, ओके। और इसको मैं लिख सकता हूँ two x minus one x plus one, okay, और नीचे क्या है one plus x plus x square का होल स्क्वायर, ठीक है। चलिए ये क्या आ चुका हमारे पास, ये आ चुका है डी बाई डी एक्स, ठीक ना। हमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी, ये जो d by d x हमारे पास बना हुआ है इसकी हमें ज़रूरत पड़ेगी। चलिए तो इसको ले चलते हैं अपन, ये मैंने इसको ले आया इधर।
चलिए, अब हम जानते हैं कि अधिकतम या न्यूनतम के लिए कंडीशन क्या होती है? D by d x equal to zero हुआ करता है। तो d by d x equal to zero कर देंगे मतलब इतने इस वाले पार्ट को जीरो कर दोगे तो जीरो होने के लिए आपके पास दो सिचुएशन है, या तो x minus one equal to zero होगा या x plus one equal to zero होगा। तो एक हमारे पास आंसर आएगा x equal to minus one और यहाँ से आंसर आएगा हमारे पास x equal to plus one, ठीक है ना। अब देखिए प्रॉब्लम ये है कि हमें ये पता करना है कि कौन सा जो है बिंदु उच्चिष्ट है और कौन सा बिंदु निम्निष्ठ है, मतलब किस बिंदु पर हमको उच्चिष्ट मान मिल रहा है, कौन सा किस पर हमको निम्निष्ठ मान मिल रहा है। तो उसके लिए एक तो टेस्ट होता है डबल डेरिवेटिव टेस्ट, यानी द्वितीय अवकलज टेस्ट। अब द्वितीय अवकलज टेस्ट आपको देखिए बहुत भारी पड़ेगा यहाँ से, है ना। तो मैं आपको इसके लिए एक शॉर्ट मेथड बता रहा हूँ, फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट, प्रथम अवकलज टेस्ट। तो आपके पास बिंदु क्या है, देखिए ये आपके पास बिंदु है, एक बना लो माइनस वन और एक बना लो प्लस वन, और आप देखो कि माइनस वन के आजू बाजू जो है किस प्रकार से स्लोप बदल रहा है, डी बाई डी एक्स का मान कैसे बदल रहा है। तो माइनस तो है ना, क्योंकि देखो नीचे वाला तो क्या होल स्क्वायर है, तो नीचे वाला तो प्रभावित करेगा नहीं, जो भी प्रभावित करेगा कौन करेगा, ऊपर वाला करेगा। तो आप जो है माइनस वन के पीछे का कोई बिंदु ले लो, जीरो ले लो, तो जीरो पर देखो, जीरो पर क्या है, टू पॉजिटिव है, जीरो माइनस वन नेगेटिव और जीरो प्लस वन पॉजिटिव, मतलब ऑल टोटल क्या हो गया निगेटिव, मतलब यहाँ पर स्लोप जो है नेगेटिव आ रहा है, मतलब यहाँ पर फलन कैसा है, ह्रासमान, क्योंकि स्लोप आ रहा है नेगेटिव। और वन के बाद, माइनस वन के बाद का कोई बिंदु, ओहो गलती हो गई यहाँ पर, मैंने जीरो ले लिया ना, हाँ गलती हो गई, जीरो नहीं लेना, माइनस वन से छोटा जीरो थोड़ा ना होगा, माइनस वन से छोटा माइनस टू होगा, तो माइनस टू ले लो। तो देखो माइनस टू, माइनस टू और माइनस वन हो गया माइनस थ्री, और माइनस टू और प्लस वन कितना हो गया, minus one, minus two plus one minus one हो गया, बिल्कुल सही। मतलब ये भी नेगेटिव आया, आ, एक मिनट, ये अपने पास में कितना आया नेगेटिव, ये भी कितना आ गया नेगेटिव और ये पॉजिटिव है, समझ गए ना। देख लो एक बार मैंने क्या लिया है, इसके पीछे का बिंदु माइनस टू ले लो, माइनस थ्री ले लो, जो लेना हो ले लो आप, जो भी लेना हो आप ले लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यदि इसके पीछे का आप बिंदु ले रहे हो तो दो तो टू पॉजिटिव है अपने पास, ये क्या बन रहा है निगेटिव बन रहा है ये वाला टर्म, और ये टर्म भी क्या बन रहा है निगेटिव बन रहा है, तो निगेटिव इंटू निगेटिव क्या हो रहा है पॉजिटिव हो रहा है, मतलब यहाँ पर स्लोप क्या कर रहा है इंक्रीज कर रहा है, यहाँ पर स्लोप क्या कर रहा है आपका इंक्रीज कर रहा है। और वन कौन सा पॉइंट है आपका, वन जो आपका चरम बिंदु है तो उस पर तो स्लोप सो जाएगा, मतलब आराम करेगा, रेस्ट करेगा। अब माइनस वन के बाद, मैं शायद वन बोल गया, माइनस वन, अब माइनस वन के बाद अगला पॉइंट आपने देखा था जीरो, और जीरो पर क्या आया था निगेटिव आया था, मतलब कैसा होगा डिक्रीजिंग होगा, कैसा होगा डिक्रीजिंग, बिल्कुल सही। तो यहाँ पर आपका जो फंक्शन है माइनस वन से लेकर के, इसको मैं थोड़ा सा सही कर दूँ, हाँ क्या हो रहा था देखिए आपका जो फंक्शन है यहाँ पर इंक्रीज हुआ है और इसके बाद आपका फंक्शन जो हो रहा है क्या हो रहा है डिक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है ना, मैंने बताया आपको, ये देखिए डिक्रीज हो रहा है। तो माइनस वन तक आपका फंक्शन क्या हुआ इंक्रीज हुआ है, तो साफ साफ दिख रहा है आपका जो माइनस वन है वो कौन सा पॉइंट है, ये है आपका पॉइंट ऑफ मैक्सिमा, मैक्सिमा मतलब कि उच्चिष्ट बिंदु। ओके, अब प्लस वन को देख लेते हैं तो प्लस वन के पीछे, प्लस वन के पीछे क्या होता है? ज़ीरो। तो ज़ीरो पर स्लोप आपका क्या आ चुका है? निगेटिव। अब प्लस वन के आगे ले लो, टू ले लो, तो टू रखो यहाँ पे, तो two in two into two minus one क्या हो जाएगा? Positive, two plus one positive, मतलब इसके इस तरफ क्या है? स्लोप पॉजिटिव है, बिल्कुल सही है। तो इधर स्लोप निगेटिव आया है, यहाँ देखिए पॉजिटिव आया है, यहाँ फिर निगेटिव आया है, यहाँ पॉजिटिव आया है। तो जब भी जो स्लोप जाता है, स्लोप यानी डी बाई डी एक्स यानी कि प्रवणता, प्रवणता जब भी निगेटिव जाती है तो मतलब कौन सा फलन होता है वहाँ पे? ह्रासमान। और फिर इसके बाद में कौन सा? वर्धमान। और जब भी आप ह्रासमान से वर्धमान जाते हो तो आपको क्या मिलता है? पॉइंट ऑफ मिनिमा। तो यहाँ पे प्लस वन क्या है? पॉइंट ऑफ मिनिमा। चलो, तो हमको मिल गया पॉइंट ऑफ मैक्सिमा, मतलब कि उच्चिष्ट बिंदु मिल गया हमको, उच्चिष्ट बिंदु, और हमको निम्निष्ठ बिंदु भी मिल गया। अब क्वेश्चन पे आते हैं कि हमको मान क्या चाहिए, उच्चिष्ट मान चाहिए कि निम्निष्ठ मान चाहिए। ये देखिए न्यूनतम मान चाहिए, तो न्यूनतम मान मतलब निम्निष्ठ बिंदु पर चाहिए, तो निम्निष्ठ बिंदु हमको किस पर मिल रहा है? प्लस वन पर, है ना। प्लस वन पर हमें इसका मान निम्निष्ठ मिल रहा है, प्लस वन पर हमें जो है इसका मान निम्निष्ठ मिल रहा है। तो आइए निम्निष्ठ मान निकालते हैं, निम्निष्ठ मान कितना होगा, न्यूनतम मान निकालना है तो प्लस वन पुट कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पे ही मैं पुट कर देता हूँ, आराम से आ जाएगा। या एक काम करो, इसको ले ही चलो। इसी फलन का हमें निम्निष्ठ मान निकालना है, जो फलन दिया गया है इसी फलन का निम्निष्ठ मान निकालना है। किस बिंदु पर निकलेगा? X इक्वल टू वन पर। ये हमारे पास फलन है, इसका हमें निम्निष्ठ मान निकालना है। तो ये हमारे पास फलन था, एफ एक्स था, है ना, equal to one minus x plus x square upon one plus x plus x square. तो निम्निष्ठ मान कितना निकलेगा? एफ ऑफ वन, एक्स की वैल्यू वन पर one minus one plus one का स्क्वायर हो गया वन, और one plus one plus one का स्क्वायर हो गया वन, तो वन से वन कैंसिल हो गया, ऊपर आ गया वन, नीचे आ गया थ्री, तो इसका निम्निष्ठ मान आपको कितना निकलेगा? वन अपॉन थ्री निकल जाएगा इसका निम्निष्ठ मान। क्लियर है? तो वन अपॉन थ्री इसका निम्निष्ठ मान निकलेगा। तो यदि पूछा जाए इसका आंसर, इसका न्यूनतम मान कितना होगा, इसका न्यूनतम मान है वन अपॉन थ्री। यस, ये है इसका न्यूनतम मान। चलिए अगला क्वेश्चन है निम्न में से, एक सेकंड, हाँ अगला क्वेश्चन जो आ रहा है निम्नलिखित में से सत्य असत्य आपको बताना है। प्रश्न क्रमांक पाँच, सत्य असत्य आपको लिखना है। चलिए कह रहा है कि एफ इस परिभाषित है x से लेके y में एक एक ही कहलाता है कि x1 x2 के लिए f x one is equal to x f x two, जबकि x1 और x2 इक्वल नहीं है, एक एक ही कहलाता है। बिल देखिए कह रहा है कि अगर x1 और x2 इक्वल ना होने पर इंप्लाइज कह रहा है, मतलब अगर दोनों फलन के आउटपुट इक्वल होंगे तो इनपुट इक्वल नहीं होंगे। बिल्कुल गलत है, तो परिभाषा के विपरीत है, है ना। एक एक ही फलन तब कहलाता है कि अगर f x one equal to f x two क्या देता है, x one equals to x two देता है, तो ये क्या हो गया, असत्य हो गया। ये क्या हो गया, असत्य हो गया, रॉन्ग हो गया। अगला कॉस इनवर्स एक्स का प्रांत आर माइनस माइनस वन टू वन, भाई प्रांत कह रहा आर माइनस, बिल्कुल गलत कह रहा है। इसका जो प्रांत होता है वो माइनस वन से लेके वन हुआ करता है, और यहाँ तो प्रांत को बदल दिया तो ये भी असत्य है भाई साहब। चलिए अगला देखिए, प्रत्येक अदिश आव्यूह एक विकर्ण आव्यूह होता है। प्रत्येक अदिश आव्यूह एक विकर्ण आव्यूह होता है, बिल्कुल सही बात है। देखिए अदिश आव्यूह क्या होता है, इस तरीके का आव्यूह जो होता है ये अदिश आव्यूह होता है। <clears throat> ज़ीरो ज़ीरो से एक मिनट, सॉरी वेट करिए थोड़ा सा, क्या हो गया ये, हाँ ये गलत लिख दिया था मैंने, इसको मैं सही कर देता हूँ। यस, हाँ, तो प्रत्येक अदिश आव्यूह एक विकर्ण आव्यूह होता है। तो यहाँ पे अदिश आव्यूह के बारे में बात की जा रही थी, तो अदिश आव्यूह किस टाइप का होता है, देखिए अदिश आव्यूह जो होता है जिसके सारे विकर्ण के अवयव जो होते हैं वो कांस्टेंट हुआ करते हैं, और इसको बाकी सारे के एलिमेंट क्या कर दो, जीरो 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 कर दो, तो इसको अपन बोलते हैं अदिश आव्यूह। और ये किस रूप का दिखता है आपको, के आई के रूप का दिखा करता है, तो अदिश आव्यूह हो गया। तो प्रत्येक अदिश आव्यूह एक विकर्ण आव्यूह होता है, तो ये हो गया भाई साहब आपका सत्य कि प्रत्येक अदिश आव्यूह एक विकर्ण आव्यूह होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि ये आपके पास में समघातीय अवकल समीकरण है, बिल्कुल नहीं, साफ नज़र में आ रहा है कि देखिए प्रत्येक पद की घात बराबर नहीं है, ये अवकल समीकरण समघातीय नहीं है। ओके, क्यों नहीं है, देखिए यहाँ पर इसको यदि आप पलटोगे तो d by d x equals to कितना हो जाएगा आपके पास में, थ्री एक्स हो जाएगा प्लस टू एक्स हो जाएगा प्लस फोर हो जाएगा, और यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा four x plus six y plus five हो जाएगा, ठीक ना। तो यहाँ पर इसकी एक घातीय है, ये एक घातीय है, बट ये एक घातीय नहीं है, ये एक घातीय नहीं है, ये भी एक घातीय है, ये भी एक घातीय है, और ये एक घातीय नहीं, इसलिए ये देखिए यहाँ पर इसकी पावर वन है, इसकी पावर वन है, ये एक चीज़, एक मिनट, यहाँ पे ये वाई होगा, थोड़ा सा कन्फ्यूज़न कर दिया, ये वाई है, ओके, तभी तो नहीं तो जुड़ जाते ना, तीन और दो पाँच हो जाते, ये वाई है, तो यहाँ पर एक घात का, ये एक घात का, परंतु ये एक घात का नहीं है क्योंकि चार कांस्टेंट है और कांस्टेंट में वेरिएबल की घात कितनी होती है, चर की घात कितनी होती है, जीरो होती है, तो कह रहा समघातीय है, उत्तर यह समघातीय नहीं है, ठीक है ना, यह समघातीय नहीं है। अगला देखिए, सदिश i cap minus j cap plus k cap का परिमाण रूट थ्री है, बिल्कुल सही बात है, इसका जो परिमाण आएगा रूट थ्री आएगा, तो ये वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर इक्वल टू कितना हो जाएगा, रूट थ्री हो जाएगा। चलिए अगला, आव्यूह में गुणन संक्रिया के क्रम विनिमय नियम का पालन होता है। आव्यूह में कह रहा गुणन संक्रिया के क्रम, देखिए आव्यूह में a into b equal to b into a होता है कि नहीं होता, बिल्कुल नहीं होता है, गलत बात है, तो इसलिए आव्यूह में गुणन संक्रिया के क्रम विनिमय का पालन होता है, ये बात बिल्कुल क्या है, असत्य है। ओके, तो ये बात बिल्कुल क्या है, इसे आप असत्य करार दीजिए कि आव्यूहों का जो गुणन होता है वो क्रम विनिमय नहीं होता है। यहाँ पे कह रहा है क्रम विनिमय का पालन होता है, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल गलत बात है, आव्यूहों का जो गुणन होता है वो क्रम विनिमय नहीं हुआ करता है, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं।
चलिए अगला सवाल करते हैं। अगले सवाल में दो प्रश्न यहाँ पे दिए गए हैं, छठवें क्वेश्चन में दो प्रश्न हैं आर में, ठीक है। अब देखते हैं क्या कह रहा है, तो इसको लेकर चलते हैं। यस, ये आ गया क्वेश्चन हमारे पास। कैरी सिद्ध करी कि F one equal to F two equal to one, x greater than two के लिए F x equal to x minus one वाला प्रदत्त फलन एक नहीं है। भाई सब बड़ा आसान क्वेश्चन, देखिए साफ दिख रहा है कि यदि आप इस फलन को बनाते हैं, सब वेन डायग्राम बना लीजिएगा, इसका मैपिंग बना लीजिए, तो वन पर और टू पर इसका जो आउटपुट बन रहा है वो कितना बन रहा है, वन बन रहा है। और उसके आगे x greater than to के लिए x minus one, मतलब अगर आप इसको तीन देते हो तो आपको दो देगा, चार देते हो तो आपको तीन देगा, इस तरीके से बढ़ता ही जाएगा, एक कम देता जाएगा। परंतु देखिए यहाँ पर वन और टू की मैपिंग क्या है, वन है, मतलब कि एक और दो के प्रतिबिंब क्या है, एक है, अतः यह एक नहीं है, अतः यह एक नहीं है, ठीक है ना। परंतु यदि आच्छादक की बात होती तो बिल्कुल आच्छादक होता, क्योंकि इसके सारे बिंदु कवर हो जाते। और ये कहाँ से कहाँ जा रहा है, ये नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर और प्राकृत संख्याओं से प्राकृत संख्या जा रहा है, अर्थात ये एक ही नहीं है, बिल्कुल सही बात है। अगला क्वेश्चन देखिए, दूसरा पार्ट, सिद्ध कीजिए कि समुच्चय एक दो तीन में R one two two one द्वारा प्रदत्त फलन सममित है। ओहो भाई क्या सिंपल बात है भाई, वन का टू से रिलेशन और टू का वन से रिलेशन दिया गया है, तो आपके पास जो रिलेशन दिया गया है वो क्या है, one comma two and two comma one. तो बिल्कुल सही बात है कि since one comma two belongs to R it implies that, ये दिखा रहा है कि two comma one is also belongs to R. अगर वन कॉमा टू संबंध के अंदर है तो टू कॉमा वन भी संबंध के अंदर है, अतः दिया गया फलन कैसा होगा, अतः दिया गया फलन जो होगा सममित होगा, अतः दिया गया फलन जो होगा वो क्या होगा, सममित होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स के बाद ये भी हो गया, दूसरा पार्ट भी हो गया ना। चलो अब क्वेश्चन नंबर सिक्स के बाद चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर चलेंगे। देखिए ये क्वेश्चन नंबर अपना सेवन है। चलिए डन। हम्म। कह रहा है कि एक टू क्रॉस टू विकर्ण में ए आई जे की रचना करी जबकि A I J equal to इतना। भाई ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, I hope so ये बनता ही होगा आपसे। इसमें क्या टू क्रॉस टू का है, मतलब यहाँ पर ए वन वन आएगा, यहाँ पे ए वन टू आएगा, यहाँ ए टू वन आएगा, यहाँ ए टू टू आएगा, ठीक है ना। अब आप ए वन वन निकालो, मैं एक सिखा देता हूँ, बाकी आप कर लेना, कोई बड़ी बात नहीं है। A one one equal to I की जगह वन रखो और जे की जगह भी वन रखोगे तो टू वन जा कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, और आपका होल स्क्वायर अपॉन टू, तो तीन का होल स्क्वायर कितना होता है, नाइन बाई टू। तो पहले वाला जो एलिमेंट यहाँ पे आ जाएगा कितना आ जाएगा, नाइन बाई टू आ जाएगा। चलो तो अब इसको हटाते हैं। अगला तीन क्रॉस तीन कोटि के विकर्ण आव्यूह का कोई उदाहरण दीजिए। थ्री क्रॉस थ्री के कोटि के विकर्ण आव्यूह का आपको एग्जाम्पल देना, तो बना दीजिए अपने पास में। देखिए दूसरा जो पार्ट इसका है, आपको विकर्ण आव्यूह का एग्जाम्पल देना, तो अपने मन से बना दीजिए। ए ले लीजिए, बी ले लीजिए, सी ले लीजिए, इधर zero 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 और जीरो। तो ये आपके पास में क्या हो चुका है, ये तीन क्रॉस तीन का कौन सा आव्यूह है, ये आपका विकर्ण आव्यूह, क्योंकि विकर्ण के एलिमेंट बस इसमें रहते हैं, बाकी सारे एलिमेंट इसमें जीरो हो जाते हैं, तो ये आव्यूह कहलाता है आपका विकर्ण आव्यूह। बहुत ही सरल सामान्य क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सात के दोनों पार्ट हमने पहले और दूसरे कर लिए हैं।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है कि x square plus two x plus three का द्वितीय कोटि अवकलज, बहुत ही सामान्य क्वेश्चन है। तो सबसे पहले आपके पास में वाई फलन का नाम ले लीजिए, y equal to x square plus two x plus three है। अगर आप इसका प्रथम कोटि का अवकलज करेंगे तो डी बाई डी एक्स कितना आएगा, टू एक्स प्लस थ्री आ जाएगा और इस टू एक्स प्लस टू आएगा, सॉरी। और इसके बाद आप इसका द्वितीय कोटि का अवकलज करेंगे तो टू एक्स का वन हो जाएगा, बाकी सब जीरो हो जाएगा, तो इसका करेक्ट आंसर कितना है, टू है। अगला क्वेश्चन देखिए, f x equal to two x square minus one, क्या एक्स इक्वल टू थ्री पर सतत है? बिल्कुल सतत होगा, क्यों नहीं होगा, क्योंकि ये कैसा फलन है, ये बहुपद फलन है और बहुपद फलन जो होते हैं वो हर एक बिंदु पर सतत होते हैं, इसलिए यह क्या होगा, सतत होगा। बाकी करने के लिए आप क्या कर दोगे, सीमा का मान इक्वल टू बिंदु पर मान, तो बिंदु पर मान कितना निकलेगा एफ थ्री, और सीमा का मान कितना निकलेगा limit x tends to three of f x. तो दोनों मान आप निकाल लीजिए, दोनों मान बराबर निकलेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, दो संख्याएँ एक्स और वाई का ज्ञात कीजिए जिनका योग योग पैंतीस हो और गुणनफल आपका महत्तम हो, ठीक है ना। कह रहा है कि दोनों संख्याएँ हैं, इनका कह रहा है कि ऐसी संख्याएँ ज्ञात करो कि जिन मतलब इस प्रकार से इनको ब्रेक कर दो, एक्स और वाई को तोड़ दो कि जिनका योगफल आपको पैंतीस निकले और गुणनफल आपको महत्तम हो, ठीक ना, गुणनफल आपका क्या हो, महत्तम हो। तो देखिए मैं आपको बता दूँ कि ऐसी एक शॉर्ट ट्रिक है इसको करने की, हालाँकि ऑब्जेक्टिव नहीं है तो मैं इसका पूरा सोल्यूशन भी करवाऊंगा। अगर कभी ऐसा करा जाए कि योग पैंतीस हो और गुणनफल महत्तम हो तो इस संख्या को आधा आधा ब्रेक कर दिया करो, तो सत्रह सत्रह चौंतीस होता, मतलब ये जो है सत्रह पॉइंट पाँच और सत्रह पॉइंट पाँच, ये जो संख्या निकलेगी वो कितनी निकलेगी, seventeen point five and seventeen point five, मतलब thirty five by two and thirty five by two ये संख्या शायद तक निकलने वाली है। चलिए फिलहाल इसको सॉल्व कर लेते हैं कि किस तरीके से इस प्रश्न को सॉल्व किया जाए। ये उच्चिष्ट और निम्निष्ठ वाले चैप्टर का ये सवाल है, तो आइए इसको हम लोग हल करते हैं, ठीक है ना। तो दो संख्याएं x तथा y ज्ञात कीजिए जिनका योग पैंतीस है और गुणनफल महत्तम हो। तो चलिए दो संख्याएं हैं x और y, योगफल कितना है पैंतीस ले लिया अपन ने, तो यहाँ से पैंतीस माइनस का कितना x हो गया ये y के मान, y का मान हो गया पैंतीस माइनस एक्स। अधिकतम किसको करवाना है, गुणनफल को, तो गुणनफल को प्रोडक्ट बोलते हैं, तो p equal to x into y ले लो, तो p equal to x multiply by y की वैल्यू कितनी है थर्टी फाइव माइनस एक्स, तो p equal to thirty five x minus का एक्स स्क्वायर है ना, ये आ गया अपने पास p equal to thirty five x minus का एक्स स्क्वायर, ये बन गया अपने पास p फलन। अब चलो इसी को अपन को अधिकतम करवाना है, तो d p by d x निकाल लो, तो d p by d x equal to पैंतीस एक्स का कितना हो जाएगा पैंतीस ही हो जाएगा, इसका कितना हो जाएगा टू एक्स हो जाएगा। और अपन जानते हैं कि अधिकतम और न्यूनतम के लिए एक काम करो, इसको डबल डेरिवेटिव कर लो भविष्य के लिए, तो इसको डबल डेरिवेटिव आपने के लिया d square p upon d x square, तो पैंतीस का हो जाएगा जीरो और में हो जाएगा माइनस टू, मतलब less than zero, minus two less than zero, मतलब कोई भी बिंदु जो आपका निकलने वाला है वो निगेटिव दे रहा है, मतलब क्या मिलेगा आपको उच्चिष्ट बिंदु, पॉइंट ऑफ मैक्सिमा।
उच्चिष्ट बिंदु मतलब जो पॉइंट आपके पास आने वाला है वो आपका गुणनफल महत्तम देगा, अधिकतम देगा, क्योंकि ये माइनस टू आ रहा है ना। चलो तो अपन जानते हैं कि उच्चिष्ट और निम्निष्ठ निकालने के लिए D P by D x का मान किसके इक्वल रखते हैं, जीरो के इक्वल, मतलब पैंतीस minus two x equal to कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो पैंतीस इक्वल टू कितना हो गया, टू एक्स, तो एक्स इक्वल टू हो गया पैंतीस बटे दो। ये लो आ गया हमारे पास एक्स इक्वल टू पैंतीस बटे दो, और पैंतीस बटे दो पर मान कितना आ रहा है, minus two, minus two less than zero है, मतलब पैंतीस बटे दो कौन सा बिंदु है, उच्चिष्ट बिंदु, मतलब इस पर जो आपको मान मिलेगा वो क्या मिलेगा, अधिकतम मिलेगा। तो एक्स और वाई दोनों के मान निकालना है, तो अपन को पता है कि जो एक्स का जो मान आ रहा है आपके पास में, एक्स का मान कितना आ रहा है पैंतीस बटे दो, और जो y का मान आपके पास में निकलेगा वो कितना निकलेगा, y का मान आपके पास निकलेगा पैंतीस माइनस पैंतीस बटे दो, that is equal to कितना हो गया, पैंतीस दूने सत्तर और माइनस पैंतीस बटे दो, ठीक है ना। तो आपके पास आंसर कितना आ जाएगा, देखिए आपके पास में सत्तर माइनस पैंतीस आंसर आ जाएगा पैंतीस बटे दो। क्लियर। तो इस तरीके से आप ये जो है इसका हल प्राप्त कर लेंगे, ये आपका हल हो जाएगा, डन। सो I believe ये क्वेश्चन आपसे जो है बड़े आराम से अब बन जाएगा, कोई प्रॉब्लम आपको इसमें नहीं होगी। तो ठीक है ना, आपको कह रहा है कि बिंदु क्या होंगे, तो आंसर होगा एक्स इक्वल टू पैंतीस बटे दो और वाई इक्वल टू भी कितना हो गया पैंतीस बटे दो, डन। चलिए बहुत बढ़िया। अगला कह रहा है कि वह अंतराल ज्ञात कीजिए कि जिसमें इसके द्वारा प्रदत्त फलन जो है वो वर्धमान है, ठीक है ना। आपको कह रहा है कि वह अंतराल ज्ञात करो जिसमें इसके द्वारा प्रदत्त फलन क्या है, वर्धमान है, मतलब आपको इंटरवल निकालना है जिसमें फलन क्या है, वर्धमान है। चलिए निकाल लेते हैं। तो मैंने इसका एक तरीका बताया है आपको कि सबसे पहले आप एफ डैश एक्स निकालो, और एफ डैश एक्स निकालने के पहले एक चीज़ देखो कि ये जो फलन दिया आपको उसकी डोमेन क्या होगी। तो f x equal to x square minus two x plus one, domain कुछ दी नहीं है, बट ये देखो ये बहुपद फलन है, और बहुपद फलन की डोमेन क्या होती है, माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी, मतलब ये जो फलन परिभाषित होगा ये माइनस इन्फिनिटी से लेकर प्लस इन्फिनिटी में परिभाषित होगा, ओपन इंटरवल। चलो अब कर दो इसका क्या डिफरेंशिएशन कर दो, तो कितना हो जाएगा टू एक्स माइनस का टू, टू कॉमन ले लिया, ब्रैकेट में कितना बच गया एक्स माइनस वन, ये आ गया अपने पास एफ डैश एक्स। अब पता करते हैं कि चरम बिंदु कहाँ पर है, तो देखिए f dash x equal to कितना करते हैं अपन, जीरो कर देते हैं, तो two times of x minus one equal to zero, तो एक्स इक्वल टू वन, मतलब फंक्शन का जो एक आपका बिंदु आ गया जिस पर फलन आराम कर रहा है वो क्या है, एक्स इक्वल टू वन, ये है suppose x equal to one, okay, इसको वन ही रहने दो। तो आपके पास एक इंटरवल क्या बन गया, माइनस इन्फिनिटी टू वन, और एक बन गया वन से लेके इन्फिनिटी। अब आपको देखना है कि इसमें नेचर किसका है, तो किसका नेचर देखा जाता है, एफ डैश एक्स का। ये जो एफ डैश एक्स आया है इसका आपको नेचर देखना पड़ता है, ठीक ना। तो दो इंटरवल आपके पास बन गए हैं, एक माइनस इन्फिनिटी से लेके वन और एक बन चुका वन से लेके इन्फिनिटी। तो माइनस इन्फिनिटी से लेके वन के बीच का कोई भी पॉइंट पुट कर दो, जीरो पुट कर दो, तो two into zero minus one, तो कितना आ गया माइनस टू। तो मतलब इसमें जो नेचर आ रहा है वो निगेटिव आ रहा है, मतलब कैसा आएगा फलन, ह्रासमान आएगा। ये देखिए, क्योंकि इसमें जो आ रहा है एफ डैश एक्स का मान कितना आ रहा है, निगेटिव आ रहा है। कोई भी बिंदु आपने ले लिया ना, जैसे आपने इसके बीच का कोई बिंदु ले लिया, ज़ीरो ले लिया, तो ज़ीरो पर मान कितना आया था, two into zero minus one मतलब माइनस टू, और माइनस टू क्या है, निगेटिव है, मतलब यहाँ पर फलन क्या होगा, ह्रासमान होगा। तो ऐसे बनाएँगे और लिखेंगे कितना, माइनस इन्फिनिटी से लेके वन में कैसा फलन है, एफ डैश एक्स जो आ रहा है वो क्या आ रहा है, less than zero, less than zero यानी कि निगेटिव, इसका मतलब ये फलन क्या है, ह्रासमान है। चलिए अगला देखिए, वन से बड़ा बिंदु ले लो, वन से बड़ा बिंदु ले लो, आप वन से कोई बड़ा बिंदु ले लो, टू ले लो, तो यहाँ पे पुट कर दो इसमें एफ डैश एक्स में two into two minus one, तो दो माइनस वन एक हो जाएगा और दो आएगा, मतलब ये पॉजिटिव है, मतलब इस तरफ फलन क्या हो रहा है, हर इस तरफ फलन जो है वर्धमान है। तो यहाँ पर अगर वन से इन्फिनिटी की बात करोगे तो एफ डैश एक्स अपना जो है वो ग्रेटर देन जीरो आ रहा है, और ग्रेटर देन जीरो का मतलब फलन कैसा होगा, वर्धमान होगा। सो डन गाइज, ये भी अपना हो गया कंप्लीट, ये फलन जो होगा वर्धमान होगा। तो एफ एक्स इक्वल टू इतना, इससे प्रदत्त फलन जो होगा वो कैसा होगा, वर्धमान होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाँ next question, question number ten है अपने पास में, एक्स स्क्वायर माइनस सिक्सटीन का आपको समाकलन ज्ञात करना है। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इसमें कुछ करने जैसा है ही नहीं है। तो डी एक्स अपॉन इसको x square minus four square कर लीजिए, उसके बाद फॉर्मूला लगा दीजिए वन अपॉन टू ए, तो one upon two into four log of x minus a upon x plus a, x minus four upon x plus four, ठीक है ना, बहुत ही simple. One upon two a log of x minus a upon x plus a, x e की पावर एक्स में क्या करेंगे, सीधा ये गुणन रूल लग जाएगा, एक्स इंटू ई की पावर एक्स, तो आई लेट से इनवर्स लॉगरिथमिक एल्जेब्रिक, तो पहला एल्जेब्रिक बन गया, दूसरा अपने पास में एक्सपोनेंशियल बन गया, है ना। तो इसको इंटीग्रेट कर दो तो क्या रूल होता है, first function into integration of second function minus integration of differentiation of first function e की पावर एक्स का वन हो गया, का होल इंटीग्रेशन है, ओके, और डी एक्स, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एक्स ई की पावर एक्स ही आएगा माइनस ई की पावर एक्स, तो आप चाहें तो ई की पावर एक्स कॉमन ले लें तो कितना बचेगा, एक्स माइनस वन। बस यही आप आंसर लिख करके आएंगे। चलिए अगला है cot inverse x square minus one को सरलतम रूप में व्यक्त करो। देखो भाई दो क्वेश्चन आपको दिए हैं यहाँ पे और आपको सरलतम रूप में आपको व्यक्त करना है, ठीक है ना। तो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन है, मैं दोनों को करवाता हूँ, बहुत ही सरल क्वेश्चन है दोनों, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखिए जो पहला क्वेश्चन है, आप सबसे पहले क्या करिए, इस क्वेश्चन का कुछ नामकरण कर दो भाई। तो y is equal to क्या हो गया, कॉट का इनवर्स और वन अपॉन अंडर रूट जो है एक्स स्क्वायर माइनस वन, ये कर दिया आपने। अब आप x की जगह क्या पुट कर दो, देखो x square minus one sec square theta is equal to one plus tan square theta होता है और cosec square theta is equal to one plus cot square theta होता है। तो यहाँ पर आप क्या कर दीजिए, यहाँ पर आप पुट कर दीजिए x equal to सेक थीटा, बिल्कुल सही। तो यहाँ पर आप x equal to sec theta put कर दीजिए, है ना? तो इससे आपका फ़ायदा हो जाएगा। तो देखिए y is equals to हो गया कितना? कॉट इनवर्स और यहाँ पर वन अपॉन ये कितना हो गया? ये हो गया सेक स्क्वायर थीटा माइनस का वन, ठीक है ना? ये आपको क्या करना प्रतिस्थापन करना पड़ेगा। प्रतिस्थापन यही होता है है ना? Sec square theta minus one कब पुट करना पड़ता है? जब एक्स स्क्वायर माइनस वन होगा तो एक्स की जगह सेक थीटा। चलो कोई दिक्कत नहीं है। तो y is equal to हो गया कॉट का इनवर्स। ये देखो अंदर कितना आ गया वन। आपको पता है sec square theta minus one कितना होता है? टेन स्क्वायर थीटा। तो आपके पास one upon tan square theta का रेसिप्रोकल कितना बन जाएगा? वन अपॉन टेन थीटा। और वन अपॉन टेन थीटा क्या होता है? कॉट थीटा होता है। तो कॉट इनवर्स ब्रैकेट में क्या आ गया? कॉट ऑफ़ थीटा आ गया। कॉट से कॉट एलिमिनेट हो गया, केवल कितना बच गया? थीटा। और थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से? जब x equal to sec theta है तो थीटा इज इक्वल टू क्या आ जाएगा? सेक इनवर्स एक्स। तो ये इसका आंसर होगा। कह रहा है कि सरलतम रूप में ही लिखना है, ठीक ना? तो इसका आंसर होगा सेक इनवर्स एक्स। तो सरलतम रूप में लिख दिया हम लोगों ने, इसका आंसर कितना होगा? सेक इनवर्स एक्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Sine inverse sine two pi by three, बहुत ही सरल question. Sine inverse sine two pi by three solve करना है। तो sine inverse sine of two pi by three, देखिए साइन की जो प्रिंसिपल डोमेन होती है वो माइनस नाइन्टी से प्लस नाइन्टी हुआ करती है, ठीक है ना? आपको पता होगा कि साइन इनवर्स एक्स में जो जैसे y is equal to आपके पास साइन इनवर्स एक्स लिखा हुआ है, तो x जो हुआ करता है वो माइनस नाइन्टी डिग्री से प्लस नाइन्टी होता है। अब यहाँ पर ये देखिए टू पाई बाई थ्री मतलब कितने डिग्री है? वन ट्वेंटी डिग्री। तो वन ट्वेंटी डिग्री हमारे काम का नहीं है क्योंकि वन ट्वेंटी डिग्री इस प्रिंसिपल डोमेन के बाहर है। तो मैं क्या लिख सकता हूँ? मैं इसको लिख सकता हूँ साइन इनवर्स साइन 180 माइनस का 50 ना, हाँ 180 माइनस फिफ्टी, क्योंकि मुझे 120 चाहिए है तो 180 eighty minus sixty, sorry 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 sorry, हाँ तो 180 eighty minus sixty equals to कितना हो जाएगा अपने पास में? तो अपने पास में हो जाएगा साइन 120 हो जाएगा। वन टू पाई बाई थ्री मतलब 120 होता है। सो आप इसको अगर रेडियन में लिखना चाहो तो रेडियन मेजरमेंट में भी लिख लो। थोड़ा क्या डिग्री मेजरमेंट जो होता है वो देसी वाली फीलिंग देता है, इसलिए समझ में जल्दी आता है। तो pi minus pi by three, चलिए तो ये हो गया अपने पास में कितना sine inverse sine pi minus pi by three, तो ये कितना हो गया sine 180 eighty minus theta, sine 180 eighty minus theta कितना हुआ करता है? साइन थीटा होता है, साइन पाई बाई थ्री। तो साइन इनवर्स से साइन क्या हो गया? कैंसिल हो गया, है ना। आंसर कितना आ जाएगा इसका? Pi by three is the correct answer. तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? पाई बाई थ्री, डन। तो इसका करेक्ट आंसर कितना निकलेगा? पाई बाई थ्री निकलेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, सदिश इसके अनुदिश आपको मात्रक सदिश ज्ञात करना है। तो आपको मात्रक सदिश निकालना है, इसके सदिश तो कैसे निकालेंगे? ए कैप इक्वल टू होता है सदिश A upon mod of A. So answer कितना आ जाएगा? I cap plus J cap plus two K cap upon under root of, इसका हो जाएगा वन, इसका हो जाएगा वन, इसका हो जाएगा कितना? फोर हो जाएगा ना, टू का स्क्वायर फोर, तो चार एक पाँच और एक छः, तो आंसर कितना आ गया? One by root six I cap plus one by root six J cap plus two by root six K cap. Okay, तो करेक्ट आंसर इसका कितना आ जाएगा? One upon root six I cap plus one upon root six J cap plus two upon root six K cap. ये हो गया इसका मात्रक सदिश। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि इनके बीच का कोण ज्ञात कीजिए, बट देखिए क्वेश्चन स्पष्ट नहीं है, एक प्लस है एक माइनस है, तो यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम है।
है ना। यहाँ पर क्या है, थोड़ी सी प्रॉब्लम है, या तो प्लस होगा या माइनस होगा, और इसके बाद आपको फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, वही वाला कॉस थीटा वाला, cos theta is equal to A one A two plus B one B two plus C one C two upon under root A one square plus B one square plus C one square, और दूसरा आ जाएगा कितना, under root A two square plus B two square plus C two का स्क्वायर। तो ये आप लगा लोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। चलिए अगला कह रहा है एक रेखा की दिक् को ज्ञात कीजिए जो निर्देशाक्षों के साथ समान कोण बनाती है। तो ये मैंने पिछले पेपर में भी करवाया है कि अगर समान कोण बनाती है मतलब alpha equal to beta equal to gamma, और आप जानते हैं कि एल इक्वल टू क्या होता है, कॉस अल्फा। दिक् को ज्ञात कीजिए निर्देशाक्ष, तब तीनों कोण बराबर हैं, यानी कि cos of alpha equal to cos of beta equal to cos of gamma, ठीक है। और क्या कंडीशन बन जाती है, चलो इसको मैं थोड़ा सा हल कर देता हूँ, काफ़ी बच्चे इसको जानना चाहते हैं। चलिए इसको हल कर देता हूँ मैं। ये सवाल आ गया, देखिए कह रहा कि आपको रेखा की दिक् को ज्ञात कीजिए जो निर्देशाक्षों के साथ समान कोण बनाती है। तो अपने पास तीन कोण है अल्फा बीटा गामा, तो आप लिख सकते हो cos alpha equal to cos beta equal to cos gamma. क्यों? क्योंकि अल्फा बीटा कोण दोनों तीनों इक्वल है ना, तो इसलिए cos alpha equal to cos beta equal to cos gamma. जब कोण ही इक्वल है तो इनके कॉस भी इक्वल होंगे। अब कंडीशन हमारे पास क्या होती है, cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma की वैल्यू हमेशा क्या होती है, वन होती है। अब तीनों सेम है तो आप क्या लिख सकते हैं, ये भी कॉस स्क्वायर अल्फा, ये भी कॉस स्क्वायर अल्फा और ये भी cos square alpha equal to कितना हो गया वन, तो three cos square alpha equals to हो गया one. So cos square alpha की वैल्यू हो गई वन बाई थ्री, तो कॉस अल्फा इक्वल टू कितना हो गया one by root three, okay. और यही क्या होता है एल, एल इक्वल टू कितना हो गया वन बाई रूट थ्री। तो इसी तरीके से एम का मान भी कितना आ जाएगा वन बाई रूट थ्री और एन का मान भी कितना आ जाएगा one by root three. Plus minus लगा दीजिए क्योंकि रूट के दो निशान होते हैं, प्लस और माइनस। तो इस तरीके से आपके पास में एल एम एन का मान आ गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सदिश समीकरण ज्ञात करना है। तो ये मैंने पिछले क्लास में बताया था, बहुत ही जो पिछला SAMPLEPAPER था उसमें मैंने यही क्वेश्चन, बिल्कुल डिटो यही क्वेश्चन था, ये मैंने करवा रखा है। तो ये बहुत आसान क्वेश्चन है, कुछ है ही नहीं इसमें, सॉरी। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि आपको प्रक्षेप ज्ञात करना है। तो प्रक्षेप का फॉर्मूला क्या होता है, देखिए सदिश ए का बी पर, तो ए का बी पर प्रक्षेप क्या होता है, A dot B upon mod of B. तो यहाँ पे इसका इसके साथ डॉट कर दीजिए और मॉड ऑफ बी का डिवाइड कर दीजिए, तो इसका इसके साथ डॉट कितना आएगा, ए वन सेवन जा सेवन और three into minus one minus three और सेवन इंटू एट सात आठ छप्पन fifty six divide by mod of B. तो मॉड ऑफ बी मतलब इसके वाले का मॉड तो एक होता है उनचास, इसका हो जाएगा एक और इसका हो जाएगा आठ आठ चौंसठ, ठीक है ना। इसको सॉल्व कर लीजिए, जो भी आंसर आएगा वही प्रक्षेप होगा। चलिए अगला क्या कह रहा है, A dot B equal to six है, ए का मॉड दिया है, बी का मॉड दिया, परिमाण दिए दोनों के, ए और बी के बीच का कोण ज्ञात कीजिए। तो आप जानते हैं ए डॉट बी बराबर होता है mod A mod B cos theta, बस इसका यूज़ कर लीजिए। तो ए डॉट बी कितना अपने पास है, root six equal to mod A कितना आपके पास में रूट थ्री, मॉड बी कितना है, मॉड बी आपके पास में है टू, ओके, और कॉस ऑफ थीटा। चलो तो सॉल्व कर देता हूँ, देखो मैं इसको कैसे सॉल्व होगा। ये रूट सिक्स के नीचे आप रूट थ्री को ले जाइए, ओके, और आपके पास में कितना है, टू बचा है, इक्वल टू कॉस थीटा। तो रूट थ्री से सिक्स कितने बार कट जाएगा, टू बार, तो cos theta is equal to कितना आएगा, वन अपॉन रूट टू, क्योंकि ऊपर रूट टू है नीचे टू है, तो आएगा वन बाई रूट टू, और थीटा इज इक्वल टू कितने डिग्री, फोर्टी फाइव डिग्री। तो इसका करेक्ट आंसर होगा forty five degree. Sine x plus cos x का महत्तम मान मैंने कल कराया था पेपर में। सिद्ध कीजिए कि दिए हुए वृत्त में खींचे गए आयतों में वर्ग उच्चिष्ट होता है, ये भी मैंने आपको कल कराया था। हम्म, चलिए अगला क्वेश्चन है कि प्रथम चतुर्थांश में इतने वृत्त और ये रेखा और एक्स अक्ष से घिरे क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। चलिए इसको थोड़ा सा हमको हल करना पड़ेगा, ये वाला पार्ट जो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को हल करते हैं ना। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो है देखिए किस तरीके से हल होगा। ये देखिए तो क्या कह रहा है कि आपके पास एक वृत्त है x square plus y square equal to thirty two. तो समझिए सबसे पहले इसकी त्रिज्या क्या है। थर्टी टू को आप क्या लिख सकते हैं, थर्टी टू को आप लिख सकते हैं सोलह गुणे दो, ओके, और इसे मैं लिख सकता हूँ फोर रूट टू का होल स्क्वायर, बिल्कुल लिखा जा सकता है। तो अपने पास जो एक्चुअली रेडियस होता है, सॉरी जो वृत्त का समीकरण होता है वो होता है x square plus y square equal to r square. तो ये बन जाएगा अपने पास कितना, x square plus y square equal to four root two का होल स्क्वायर। तो ये अपने पास आ गया। तो x square plus y square equal to thirty two को मैंने लिख लिया कितना, फोर रूट टू का होल स्क्वायर, बिल्कुल सही है। ये समीकरण हो गया वृत्त का। ये देखिए आपने वृत्त बना रखा है, ये आपके पास त्रिज्या कितनी है, four root two comma zero. अब क्या कह रहा है, y इक्वल टू एक्स, तो y इक्वल टू एक्स रेखा कहाँ से जाती है, मूल बिंदु से जाती है, इसको काट रही है। आपको कह रहा है कि इसका क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है, तो ये वाला क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है, ठीक ना। चलिए बहुत मेहनत लगने वाली इस क्वेश्चन में, कैसे सॉल्व करेंगे देखिए। आपको सबसे पहले ये क्षेत्रफल दो हिस्सों में निकलेगा, एक यहाँ से यहाँ तक का क्षेत्रफल और फिर इसके बाद यहाँ से यहाँ। तो इसको मैं दो कलर से कर देता हूँ तो आपको समझ में आ जाएगा। देखिए ये क्षेत्रफल आपका दो हिस्सों में निकलेगा। एक आपका सबसे पहले ये जो स्ट्रेट लाइन, ये जो रेखा है बना रही है, ओके, यहाँ तक। फिर इसके बाद बाकी का जो क्षेत्रफल है वो कौन बना रहा है, बाकी का क्षेत्रफल जो शेड कर रहा है वो वृत्त शेड कर रहा है प्रथम चतुर्थांश में, मतलब यहाँ से यहाँ तक जो क्षेत्रफल शेडिंग कर रहा है वो वृत्त कर रहा है। तो आपको सबसे पहले ये बिंदु चाहिए है कि आखिर रेखा कहाँ से कहाँ तक, जीरो से तो स्टार्ट हुई है बट कहाँ तक जा रही है। तो रेखा में लिए क्या है, रेखा का नाम क्या है, वाई इक्वल टू एक्स। तो रेखा और वृत्त का कटान बिंदु निकालना है तो कैसे निकालेंगे भाई? दोनों समीकरणों को हल कर दो। तो आपके पास में जो समीकरण है वो क्या है? X square plus y square equal to thirty two. तो एक्स स्क्वायर वाई की जगह क्या पुट कर दो? एक्स पुट कर दो तो x square equal to thirty two हो गया। तो कितना हो गया ये? ये हो गया आपके पास two x square equal to thirty two. तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू हो गया आपके पास सिक्सटीन तो एक्स इक्वल टू कितना हो गया? प्लस माइनस फोर। तो प्रथम चतुर्थांश की बात लेनी है तो एक्स इक्वल टू कितना हो गया? फोर आ गया। लो भाई मतलब ये जो कट पॉइंट है, इस पर जो कट कर रहा है, यहाँ पर x का मान कितना है? फोर है। मतलब y भी कितना होगा? फोर ही होगा, क्योंकि x इक्वल टू वाई है तो अपने पास क्या आ गया? फोर आ गया। अब देखिए, अब बहुत आराम से हो जाएगा ये काम। तो मतलब ज़ीरो से लेके फोर तक का एरिया कौन शेड करेगा? आपकी लाइन शेड करेगी, और फोर से लेके फोर रूट टू का एरिया कौन शेड करेगा? सर्कल शेड करेगा। तो इसका आंसर हम निकालेंगे, किस तरीके से निकालेंगे देखिए, कैसे निकालेंगे इसका एरिया आंसर। ज़ीरो से लेके फोर तक का एरिया कौन शेड करेगा? लाइन। तो हमको किसका वाई चाहना पड़ेगा? लाइन का वाई। इंटीग्रेट करेंगे dx का। दूसरा, फोर से लेके फोर रूट टू तक किसका वाई यूज़ होगा? सर्कल का वाई यूज़ होगा, और integration with respect to x. तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो जीरो से लेकर के फोर लाई वाई का लाइन वाई लाइन का इक्वेशन क्या है? वाई इक्वल टू एक्स। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा? X d x plus four से लेके फोर रूट टू, इसका सर्कल का इक्वेशन क्या बनेगा? इसका बनेगा under root thirty two minus x square. Okay, अब इसके बाद बहुत इजी है, I hope so कि आप इसको कर लेंगे। नहीं बनता है तो प्लीज़ मेरे को लेक्चर में कमेंट करके बताइए कि इसको कैसे सॉल्व करेंगे, बट I believe मैंने बहुत प्रैक्टिस कराई है तो आप लोग इसको कर ही लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी अवकल समी अवकल नहीं, ये समाकलन के उपयोगों का ही क्वेश्चन है ये वाला भी। तो करते हैं इसको हम समाकलन के उपयोग का क्वेश्चन। देखिए वाई स्क्वायर इक्वल टू कितना दिया गया? Four x, sorry x y square equal to four x. हाँ, तो ये कुछ इस तरीके की पैराबोला जाएगी, और x इक्वल टू थ्री, तो ये x equal to one, x equal to two, x equal to three, ये आपके पास लाइन दी है। आपको कह रहा है कि इससे घिरे हुए क्षेत्रफल आपको निकालना, मतलब ये पूरा क्षेत्रफल आपको इसको क्या करना है, निकालना है। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन दिया है। देखिए कैसे करेंगे, जीरो से लेकर के थ्री है ना, और यहाँ से जो x में लिमिट चल रही है, क्या चल रही है, डी एक्स जीरो से लेके थ्री, और y लिख दीजिए यहाँ y डी एक्स, ठीक है ना। और ये दो गुना कर दीजिए क्योंकि ऊपर भी है नीचे भी है। तो आपके पास देखिए कितना y स्क्वायर इक्वल टू कितना फोर एक्स है, तो आप इसका रूट ले लीजिए, ठीक है, एक सेकंड, हाँ तो आप इसका रूट ले लीजिए तो आपके पास y निकल आएगा, तो y equal to under root of four x, four का कितना होता है टू, और ये बन जाएगा रूट एक्स, तो टू रूट एक्स। तो बहुत ही आसान तरीके से हो गया ये क्वेश्चन, जीरो से लेके थ्री और यहाँ पे टू रूट एक्स हो गया, ठीक है ना, डी एक्स। तो टू बाहर आ जाएगा, कितना हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, और रूट एक्स का कितना होता है, रूट एक्स का होता है एक्स की power one by two plus one, यानी कि थ्री बाई टू, और इधर पे कितना हो जाएगा थ्री बाई टू, तो पलटी मार करके टू बाई थ्री और जीरो से लेकर के थ्री।
चलिए तो इसको कितना हो जाएगा? Eight by three, eight by three और अब इंटू अपर लिमिट माइनस तो एक्स की वैल्यू कितनी थ्री तो थ्री की power three by two minus zero की power three by two zero ही हो जाएगा। तो आंसर इसका कितना हो गया? एट इंटू थ्री की power three by two upon में कितना थ्री। बस तो ठीक है, ज़्यादा सॉल्व करना हो तो आप कर लीजिएगा। इसको और ज़्यादा सॉल्व कैसे कर सकता हूँ? देखिए क्या है आपका आंसर, एट इंटू थ्री की पावर थ्री बाई टू है ना, और अपॉन थ्री। तो एट थ्री बाई टू मतलब क्या होता है? थ्री रूट थ्री अपॉन कितना थ्री, तो थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, तो टोटल आंसर आपके पास कितना आएगा finally eight root three square इकाई, स्क्वायर इकाई या वर्ग इकाई कह लो, तो ये आपका फाइनल आंसर बनेगा। ओके डन, तो इस तरीके से ये भी कर लिया। अब देखिए अगला जो क्वेश्चन है अवकल समीकरण का है, तो इसको अपन जो है कल करेंगे। यहाँ तक आज की क्लास को फिनिश करते हैं।